नमस्कार, आप देख रहे हैं Tejas 24 News और मैं हूं आपके साथ ज्योति कनौजिया। आइए अब नजर डालते हैं खबर की ओर।
Delhi road transport Nagar gate के सामने माधवपुरम गेट से जाने वाले रास्ते के प्रारंभ में हनुमान मंदिर की दीवारों पर हलवाई व अन्य दुकानों को मेट्रो ट्रेन संचालित होने के कार्य में रुकावट होने के कारण हटा दिया गया है। हनुमान मंदिर के पुजारी कारकेश नंद द्वारा मंदिर के प्रांगण में अवैध रूप से दुकानों का निर्माण कराया जा रहा है और दुकानों को बेचकर मोटी रकम वसूली जा रही है, जबकि मंदिर के पुजारी के पास भूमि के कागज नहीं है और उनके पास मंदिर की भूमि का बैनामा दस्तावेज व अन्य कोई आवश्यक कागज भी नहीं है। मंदिर प्रांगण में किए जा रहे अवैध निर्माण से अनेकों समस्या पैदा हो रही हैं और भक्तजनों को भी पूजा के कार्यक्रम में व्यवधान उत्पन्न हो रही है। मेरठ से पत्रकार प्रवीण कुमार की रिपोर्ट।
ऐसे ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें Tejas 24 News.